हलो दोस्तों वेलकम बैक टो आर चैनल मैं हों डॉक्टर विजय और आज की वीडियो में हम बात करेंगी गिलोई के बारे में इसके बहुत ही चमतकारी फायदों के बारे में जो आपकी जिंदगी को बदल देने वाला है और इसको लेने के बाद में आप बन जाओगे सूपर प्रिशानी ही नहीं रही है कुछ उरुवाग तो जिंदगी भर तक आपकी तरफ मुड़के ही नहीं देखेंगे इतनी चमतकारी है यही गिलोई और जैसे कि बहुत सरे लोगों को तो कॉविड ने छुवा ही नहीं गिलोई के चक्कर में क्योंकि उन्होंने गिलोई का है को वैसे अमरिता और गुड़ूची के नाम से जानते हैं और इसके लूद्चाइ्द औरम एक में सेहिंतविक नाम इसका आपको बता थेता हूं सेयंटिफिक नाम है इसका टाइनश्पोरा और ये दो तरह आंका होता है मीजरणी कॉरडीफॉर और दूसरा टाइनश्प के बारे में है या फिर टैनोस्पोरा पोडिफोलिया के बारे में हैं यह है दोनों ही गिलोई के ही फैमिली के ही मेंबर अब देखों मैं सबसे पहले उन चीजों के बारे में बताना चाहूंगा जो गिलोई के बारे में कलेम होते है और जो वाकई बहुत सही भी है यह वीडि बोगों में इम्यून बूस्टर की तरह करते हैं लेकर वह आपको यह भी बताते हैं कि आपको कितना लेना है क्योंकि अगर उससे ज्यादा लेंगे तो जो इम्यून आपका बूस्ट होना है यह उसी का बैंड भी बजा देगा और यह गिलोई नहीं यह सबी चीजों पर बाया नहीं यह अगर आप ज्यादा मांट में लेते हैं सही तरीके से नहीं लेते हैं तो आपको काफे नुकसान पहुंसता है वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि जब हम लोग बात करते हैं नैचरल प्रोडक्ट की और नैचर प्रोड़क्ट से रिएट वीडिय गराम 10 गराम मैं पहले भी अपनी वीडियो में बात करता रहा हूं इस बारे में बट जो नैचरल समझ के आप खूब दबा के खा रहे हैं अब किसी के खून में जो है किसी में हीमोगलोबिन की कमी है और आपको पता लगा कि जो गिलोई है वो बहुत अच्छा जो है जो आ करता सब अच्टक्र गांचर दॉलीमरे में भी में खून में जो हो तो इसको हम लोग अमरिता बोलता है यानी कि इसका नाम में होता है जिसके बलकुल सुख जाएंगे पर इसकी बदले इसका बड़ता बत एक से और इसको यह। यह कभी मरता नहीं है तो अब यही वाली चीज आपके लिए जहर बन जाएंगे अगर आप जरूद से ज्यादा लेंगे तो तो इसलिए कोई वीडियो देखते हैं कोई देखते हो जिस भी बाई के वीडियो देखते हैं बाई बेंके वीडियो जिसका भी देख रहो आप उसको पूरा उबालेंगे फिर उसका काड़ा बनाएं फिर जूस उसका पीएंगे बलकि बहुत सारे ऐसे एविडेंस भी हैं कि गिलोय जैसे उबालने से उसके कई सारे नेचुरल जो प्रोडॉक्स नूट्रियंट्स हैं वो खतम भी हो जाते हैं ठीक है लेकिन अगर उसक अब कोड़ द एक उसको उसक पनाएं फिर उसको यहाद रहें फाइदे भी होता हैं तो जिसने आपको रक्रमेंड चया है उसके कम से कम यह बूछ यह कि इस तो किसे कितनी डोज मेले न अब इसके गिलोए का जूश भी आता है मार्केटिम दमिकता है और वो जूस जो होता है वो तो कॉंसेंट्रेटड फोम में होता है यानि कि थोड़ी छोटी वोटल में ज्यादा गिलोए की कॉंसेंट्रेशन होती है अगर आप उसको भी वैसे ही लोगे तो आपका तो लिवर का भटा बैठ जाएगा तो इसलिए यह वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी क्यों है जरूरी जब साल बर पहले मुंबई में काफी लोगों के अंदर लिवर की प्रॉब्लम या लिवर फेलियर की प्रॉब्लम आ रही थी तो जब चेक किया गया तो और कुछ नहीं वह शराप पीते थे और कोई भी ऐसी चीज नहीं जो निवर करने की जिन में जुरूरत पड़ती है उनके अंदर इंटेक की हिस्ट्री बहुत जादा कोई भी चाहे कोई भी वैदय है या कोई भी आचारी है जो आपको रेक्मेंट करता है कभी आपको यह कभी नहीं कहेंगे कि रात दिन आप दबा के प्यों उन्होंने भी आपको एक नॉर्मली हम लोगों के दारना होती है कि जो चीज पीने में या नैच्पल चीज कड़ भी होती है तो वो जो है हमारे लिए बहुत अच्छी होती है बट वह एक लिमिट में तो अब जैसे गिलोई के अंदर अलकलोईड होते है और वो जो है कई बार अप ज़रूद से बने में परफाटे बात करते हैं क्योंकि मैं तो लंबी जोड़ी इमोशनोल लोगे बात करते हैं च्छै मिन आट हो चुके हैं तो ऑके टो अगर आप अभी तक रुके हैं तो थेक्ट यू सो मस्च रूके रहने के लिए शयद आपको मैं समझा पा रहा हूंगा अगर अग गारल दो लेकिन सिर्फ मैं बार-बार कह रहा हूं कि आपको दोस्ता होनी चाहीं благодар जिसने रेकमेंड किया है, पूछो उन से, मिनिस्टरी रेकमेंड करती है, उसका सब कुछ बताती है, उसको पढ़ो पहले, डीटेल से पढ़ो, यूज करने से पहले, पूछो, आप सवाल पूछो, ठीक है, तो इन सब चीजों के लिए इस्तमाल किया जाता है, उसके लावा स्किन को क्लीन करने के लिए, क्योंकि बहुत सारी चीजों को डीटॉक्स करने में मदद करता है, तो स्किन क्लीन होगी, तो एकनी और इन सब में भी फायदा मिलता है, बलड शुगर में इसका बहुत अच्छा रोल है, कि आए इंसुलिन की सेंस्टिविटीव को बढ़ाता है, और ये क्या करता है, कि आपके शुगर की लेवर को कंट्रोल करता है, अब देखो ये कितनी खतरनाक चीज़ है, अगर मैं ये बात चोड़ के आपको बॉल चोड़ दूँगा, कि शुगर को कंट्रोल करने मदद करता है, आप ये इसको हर रोज पियेंगे, तो आपका बलड शुगर कंट्रोल होगा, अब कितनी खतरनाक बात है, अगर ये बात ही छोड़ दी जाए, मुझे ये बताना ही पड़ेगा, कि देखिए, अगर आपका शुगर जो है, प्री डाइबटिक फेज में है, तो आप इसको ट्राई करेंगे, लेकिन अपने दॉक्टर से कंसर्ट करने के बात है, जितनी आपके डोज होनी चाहिए, उन से, आईरवेदिक एक्सपर्ट से लिए, तो कि आज कलना, यूट्यूब पे सब लोग अईरवेदिक एक्सपर्ट होन गया है, और उनको पता निया कुछ भी उसके बारे में, तो जो सही एक्शल आईरवेदिक एक्सपर्ट है, उन से जाके बात करिए, कि मैं जए लेना है, मुझे कितनी डोज लेनी है, वो आपको असेश करके आपको बताएंगे, तो जैनूबन आईरवेदिक एक्सपर्ट या होमेपेथिक एक्सपर्ट के पास आएंगे, कितना हो रहा है इसका तो पता नहीं चलेगा लेकिन आपकी इन लिवर पेफेक्ट करेगा आप डाइबटीज की दवाईयां ले रहे हैं साथ में इसको भी राद दीन लिए जा रहे हैं अब आपको शुगर और ज्यादा कंट्रोन नीचे चला जाएगा तो फिर आपको आपको गलाइसीमिया हो तो चीजों को समझने के बाद में आपको इस्तिमाल करना चाहिए आपके डाइजेशन में हल्प करता है लेकिन अगर यही चीज ज्यादा इस्तिमाल करे जाए इसके एस्ट्रिंजेंट क्वालिटी भी होती है यह जो ओर्गन्स हैं उ जो जाए आपको पता होनी चाहिए हम प्लीन करती है चीजों को बलड को प्यूरिफाइट करने में हम पर बलड प्यूरिफिकेशन इसम्पल इतना है कि अगर एक साही डोज में लेली जाए तो जादा लोगे तो यह ज्यादा दिक्कत करेगी फिर यह है कि अब बात करते है कि अब इसकी डोज कितनी लेने का होता है, सुभे खाली पेट ले सकते हैं, आपको बढ़िया होगा है, बोड़ी सिन मैक्सम न्यूट्रियेंट्स अपने अंदर सोक लेगी, और एक रात श्याम के टाइम पर भी ले सकते हैं, खाना खाने से पहले, अब लेना कितना है, देख मुझे याद नहीं आ रहा एकदम से, तो आप मैं उसको इंटर्वियों को भी देख सकते हैं, जाके, और दूसरा, मैं जो इस पे पर्टिकुलरली कमेंट करना चाहूँ, क्योंकि डोज है तो आपको पता रहेगा टेबलेट में कितना है, तो उसमें दिक्कत नियागी, दि पर आपको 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 पेट में पर इसा सिंक और अपि जानने को है, और फिर आपके लिवर भी एफेक्ट बना शुडू हो जाता है, तो आपको जो है उनका एक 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 करीम उसी काड़ इसे और आपको बहुत सारे बेनफिट मिलेंगे, आपकी लाइज बहुत अच्छ हो जाएगी, लेकिन अगर आप उसी सारे को मिलो और बहुत सारी डंडिया डाल डाल कसमे पीएगे, फिर आपको हो जाएगी बहुत सारी दिक्कत, तो इसलिए दोस्तों किसी को उफेंड करने का बिल्कुल परपस नहीं था, मैं भी यूट्यूब पर वीडियो बना रहा जो मैडम जो बोला तुनों ने तो वो तो बोल रहते हैं कि पांच एमल तक पांच एमल तक जो है आप इसका जूस ले सकते हैं दिन में एक बार या दो बार तक, इससे जादा नहीं, एक बार खाली पेट या सशाम को, तो सबसे बढ़िया टाइम तो होता है खाली पेट ल रहा हूं, so please take it with a pinch of salt, I am not the ayurvedic और homiopathic expert, so मैं इसके बारा बहुत जादा बूस्ट नहीं कर सकता, लेकिन जो issues आए हैं उसको मैं address करने के लिए जीतना maximum literature था, वो पढ़ा है और वो मैपको इस बारे में इसको बता रहा हूं, जब controversy होई थी तब ये भी बात होई थी, कि जो गिनोय होता, दो टाइप को होता है, एक होता है, टाइनोस्फोरा, कोडिफोलिया, जो पान के पत्ते, जैसे पान पान के जैसे पत्ता होता है, और इसी वज़े से इसको मून हार्ट भी बोलका है, हार्ट मून, मून सीड, यानि कि दिल के जैसा जो इसकी शेप होती है, और दूसरे होता उसकी भी shape वैसा होती है लेकिन जो उसकी dandy होती है उसका अलग अलग तरह की कुछ variety होती है क्रिस्पा, तो यह controversy जो छो लो बुप यह बताया गया कि जो liver failure हो रहा है, वो CRISPा का हो रहा है बात मैं यह जो अभी आपको बात बुनने बालू यह मेरा personal opinion है कि देखे इस particular species की हब को लेने से liver failure के cases आई है तो चाहे वो आप कोई भी वाली ले रहे हैं क्योंकि जो दूसरे वाली है वो तो कोई particular fever में भी दी जाती है तो कोई भी ले रहे हैं आपको limited amount में लेना चाहिए डिसक्स करके लेना चाहिए एक बड़ कंसर्ट करने में कोई बुराएं नहीं है बट सही genuine आयरवेदिक हमें पैतिक सिंदा जो भी आयूश्द्र एक्सपर्ट है जो genuine लोग है उन से जिल्लो जाके मिलिए आपको बहुत फाइदा मिलेगा वो आपको ये भी बताएंगे कितना लेना है कितने दिन तक लेना है आपको सही नाप के बताएंगे वो ऐसे फटे नहीं मा रहेंगे कि लो डेनी पीओ काड़ा पीओ ये एकर हो फटे नहीं मा रहेंगे जैर मेरी genuine people क्योंकि हमारे जो सदियों से जो हमारे जो ये wisdom ही कठी हुई है वो अब सही मायने में देखा जाए तो उसके बारे में बात अब सबसे ज़्यादा हो रही है लेकिन वह सही जानकारी बहुत थोड़े लोगों के पास में है तो अगर आप लगी है तो आप सही जानकारी वाले सही लोगों से मिलते हैं उनसे आप concern करके ये करिए अब तो देख भो बहुत सारे अईरुम करके बताइएगा मैं इस वीडियो के वारे में बहुत ज़्यादा ये काऊंकि fully confident ये fact है तो वह सही नहीं बात हो भी कोई आयरुवेदिक expert भी इस पर चाहिए पर comment कर सकते हैं हमको guide कर सकते हैं बट मेरी सब उने यूट्यूबर से यह जो भी social media में बताते हैं सो प्लीज प मैं ने बताया कि एक अंगोटे के size का इतना जो है इतने size का जो है वो डंडी तोड़के उसको बाल के पीजिए उसी तरह से objectively बताईए ताकि लोगों को ज्यादा फाइदा हो अब वो तो बरोसा कर रहे हैं आप पे और आपने उनको बता दिया कि पीजिए नेस डेली पीज आपने ये भी बता दिया कि एक कप पीजिए अब एक कब मैं जो चाहे पीता हूं घर में मेरा कब बड़ा है ठीक है तो एक छोटा कब भी होता था एमल में बताईए objectively बताईए लोगों को लोग आप पे बरोसा करता है they trust you और वो आपके बाद को बिल्कुल सही follow करेंगे औ और जो लोग आपके बाद बरोसा करता है तो ये एक पावर है और अपनी पावर का सही इस्नमाल कीजिए Thank you so much